हेलो फ्रेंड्स, मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल Amazing Pathshala में आप लोगों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए Active voice और Passive voice के सातवें पार्ट को लेकर आया हूं। दोस्तों पिछले पार्ट में हम लोगों ने पास्ट कंटिन्यूअस के जो Active voice के सेंटेंस होते हैं उसको Passive voice में चेंज करना सीखा था। तो जिन साथियों ने उन videos को नहीं देखा है, आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं इससे नेक्स्ट पार्ट अर्थात पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का किस प्रकार से Passive voice में परिवर्तन किया जाता है। तो आइए दोस्तों आज इसी को सीखते हैं। तो दोस्तों आप लोग अच्छी तरह जानते हैं जो हमारे जो tense के जो जितने भी सेंटेंस होते हैं दोस्तों वो हमेशा एक्टिव में होते हैं, ठीक है। और Past Perfect Tense की बात किया जाए तो दोस्तों इसकी पहचान जो होती है चुका था, चुकी थी, चुके थे, है ना, ये सेंटेंस के आखिर में आते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों इसके अलावा हिंदी जैसे सॉरी दोस्तों जो आपके वर्ब होते हैं उसके दोस्तों आखिरी स्वर अगर आ ई ए के बाद भी अगर था, थे, थी, आए, जैसे गया था, गई थी, गए थे, अगर ऐसा भी है तो दोस्तों वो आपका क्या होता है, Past Perfect Tense होता है, ठीक है। तो आइए इसके हम पहले पहचान को लिखते हैं, फिर उसके बाद समझते हैं। तो दोस्तों पहचान की बात किया जाए Past Perfect Tense की, तो आखिरी जो आपका हिंदी का सेंटेंस के अंत में क्या आता है, चुका था, चुकी थी, चुके थे, है ना। ये या फिर आपका जो वर्ब का आखिरी के स्वर जो होता है, है ना, जैसे आ था, जैसे गया था, है ना, ई थे, गई थे या गए थे, है ना, अगर ऐसा भी आ रहा है तो दोस्तों आपको क्या हो जाएगा, गई थी, ठीक है, ये आपकी पहचान होती है। और दोस्तों आ, Past Perfect के कह सकते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस की बात किया जाए तो दोस्तों यदि इसमें आपका जो सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर चाहे प्लूरल हो तो दोस्तों ये दोनों प्रकार के सब्जेक्ट यानी सिंगुलर प्लूरल कोई भी सब्जेक्ट हो उसके साथ दोस्तों हम आ, कह सकते हैं हेल्पिंग वर्ब हैड लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। और मुख्य क्रिया की बात किया जाए तो इसमें हम हमेशा Past Perfect Tense में वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, ठीक है दोस्तों। और जब दोस्तों इसको हम Passive voice में बदलेंगे दोस्तों हमारा आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि एक्टिव का ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाएगा और उसके बाद दोस्तों हेल्पिंग वर्ब इसमें हैड बीन आ जाएगी। बीन क्यों आ जाएगी दोस्तों इसमें, क्योंकि हम लोग Active passive में जब दोस्तों परिवर्तन करते हैं तो जो भी कर सकते हैं एक्टिव का जो भी tense होता है वो नेक्स्ट पार्ट की हेल्पिंग वर्ब को लेके चलता है, ठीक है दोस्तों। चूँकि आप लोग अच्छी तरह जानते हैं Past Perfect Continuous की जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो हैड बीन होती है। तो इस प्रकार दोस्तों जब हम पैसिव में चलेंगे तो एक्टिव का जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो पहले आ जाएगा सब्जेक्ट के स्थान पर, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब दोस्तों हैड बीन और उसके बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। चूँकि दोस्तों इसमें आपको हमें सोचना ही नहीं है कि वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या होता है, क्योंकि कुछ लोगों को दिक्कत होती है, तो आपको इसमें सोचना है क्योंकि पास्ट परफेक्ट के एक्टिव में कह सकते हैं पहले से ही वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया होता है। उसके बाद दोस्तों हम प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करेंगे और आखिरी में एक्टिव के सब्जेक्ट को लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, आइए इसके फॉर्मेशन को लिखते हैं, फिर एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो दोस्तों अफर्मेटिव सेंटेंस की बात किया जाए, अफर्मेटिव सेंटेंस दोस्तों इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा एक्टिव का, पहले सब्जेक्ट आपका आ जाएगा, उसके बाद helping verb had past perfect की वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, ये आपका एक्टिव का है। लेकिन दोस्तों जब हम पैसिव चेंज करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, पहले आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा सब्जेक्ट के स्थान पे, यानी ऑब्जेक्ट सबसे पहले आपको लिखना है एक्टिव का, उसके बाद दोस्तों हमें हैड बीन लगाना है, helping verb had been passive में, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि एक्टिव में ऑलरेडी दिया रहता है, और उसके बाद दोस्तों बाई और लास्ट में एक्टिव का सब्जेक्ट। ठीक है दोस्तों, इसी फॉर्मेशन पे हमें मतलब रखना है जब एक्टिव से पैसिव को चेंज करना है। ठीक है दोस्तों, आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है दोस्तों आप लोगों के लिए, Rakesh had sent the message. ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं आपका राकेश जो कि सब्जेक्ट है, हैड दोस्तों हेल्पिंग वर्ब आई है, जिससे पता चल रहा है हमारा एक्टिव का जो सेंटेंस है दोस्तों वो किस टेंस में है, Past Perfect Tense में। ठीक है, और वर्ब का ये मेन कह सकते हैं मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ये दोस्तों इसका ऑब्जेक्ट है। दोस्तों आइए इसको चेंज कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के स्थान पर लिखेंगे। ऑब्जेक्ट क्या है एक्टिव का, द मैसेज है, मैसेज मतलब दोस्तों संदेश होता है। ठीक है, मैसेज। उसके बाद दोस्तों हमें हेल्पिंग वर्ब हैड लगाना है, चाहे आपका सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, है ना। और उसके बाद दोस्तों बीन हमें ऐड कर देना है, जो कि बीन आपका हैड बीन किसमें आता है, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब होती है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों हमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है। देख रहे हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या है, यहाँ पे सेंट ऑलरेडी दिया है, तो हमें ज़्यादा सोचना नहीं है, है ना, कि सेकंड क्या होगा फर्स्ट होगा, है ना, सेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें प्रीपोजिशन बाई लगाना है, और आखिर में दोस्तों हमें कह सकते हैं एक्टिव का जो आ, कह सकते हैं कि जो सब्जेक्ट होता है उसे हम पैसिव में क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट बना देंगे, यानी इसका जो दोस्तों क्रम उल्टा कर देते हैं, एक्टिव का ऑब्जेक्ट पैसिव में सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट जो पैसिव का होता है उसे हम ऑब्जेक्ट बना देंगे, ठीक है। तो आइए चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं कि ऑब्जेक्ट क्या दिया है यहाँ पे, सॉरी दोस्तों यहाँ पे सब्जेक्ट क्या दिया है, एक्टिव का राकेश है, तो इसे हम पैसिव जब चेंज करेंगे तो क्या बना देंगे, ऑब्जेक्ट के स्थान पर रख देंगे, अर्थात ऑब्जेक्ट बना। चूंकि नाउन दिया है, राकेश नाउन है, तो दोस्तों इसमें परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि नाउन, अगर ये प्रोनाउन होता कोई तो इसमें हम चेंज कर सकते हैं, तो ठीक है। तो आपका हो जाएगा the message had been sent by Rakesh, ठीक है। तो मैं आशा कर रहा हूँ आप समझ में आ रहा होगा। तो आइए नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। दे हैड हेल्प्ड मी, है ना, दे हैड हेल्प्ड मी। तो दो, दोस्तों दे सब्जेक्ट, ये helping verb had, main verb और मी आपका ऑब्जेक्ट। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के स्थान पर रखेंगे। तो दोस्तों हमें direct ऐसे ही नहीं लिख देना है, मतलब ये ऑब्जेक्टिव केस में मी दिया है, लेकिन हमें सब्जेक्ट के स्थान पर रख के सब्जेक्टिव केस में बदलना पड़ेगा। जैसे मी दिया है तो ये दोस्तों किसका ऑब्जेक्ट है, आई का है ना, तो आई से मी बना है, इस वजह से हमें सब्जेक्टिव केस में हमें सब्जेक्ट के स्थान पर रखना है, ठीक है। तो आपका हो जाएगा आई, उसके बाद दोस्तों हेल्पिंग वर्ब हैड बीन, है ना, और उसके बाद क्या करना है, मेन वर्ब लिखना है। तो मेन वर्ब देख रहे हैं क्या दिया, हेल्प दिया है, तो जो कि ज्यों का त्यों रहना है, हेल्प्ड प्रीपोजिशन बाई, और उसके बाद दोस्तों एक्टिव का जो सब्जेक्ट दिया है दे, इसे हम पैसिव में ऑब्जेक्ट बना देंगे। तो दे का ऑब्जेक्ट क्या होता है, देम होता है। तो I had been helped by them, ठीक है दोस्तों। तो आइए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट है he had taken food before I come. देख रहे हैं दोस्तों इसमें आपका दोहरा सेंटेंस दिया, क्योंकि आ, कह सकते हैं जो Past Perfect Tense होता है इसमें डबल सेंटेंस भी आते हैं, मतलब एक ही सेंटेंस में दो कार्य होते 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 हैं, है ना। जैसे he had taken food before I come, इसका अर्थ क्या हो जाएगा, he had taken food before I come, यानी मेरे आने से पहले वह खाना खा चुका था, है ना, इसका यही मतलब होगा। तो इसमें दोहरा दिया दोस्तों, हमें सोचना नहीं है, हमें जो पहला यानी जो कह सकते हैं कि बिफोर से पहले जो सेंटेंस है उसी को कन्वर्ट करना है, बाकी इसको ज्यों का त्यों रख देना है, ठीक है। तो आइए इसको चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं कि ही सब्जेक्ट है, had helping verb, taken main verb, ये फूड क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो फूड को क्या करेंगे हम, सर्वप्रथम सब्जेक्ट के स्थान पर रखेंगे। फूड दोस्तों आपका क्या है, एक तरह से अनकाउंटेबल नाउन है, तो जो कि हमेशा सिंगुलर होता है, तो वो तो हमें सिंगुलर फूड तो देखना नहीं है, है ना। तो फूड हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब हैड बीन, है ना। उसके बाद दोस्तों मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म देख रहे हैं ना, फॉर्मेशन हैड बीन के बाद हमें मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है, जो कि क्या दिया है, टेकन दिया है, तो टेकन बाई, ठीक है, ही जो कि सब्जेक्टिव केस में है, है ना। एक्टिव का जो सेंटेंस आपका है ही सब्जेक्टिव केस में है, ये प्रोनाउन है, तो ही का हमें ऑब्जेक्ट लिखना होगा, तो क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा, है ना। तो टेकन बाय हिम, उसके बाद दोस्तों ये ज्यों का त्यों लिख देना है ना, बिफोर I केम, तो पैसिव हो जाएगा दोस्तों food had been taken by him before I came. तो दोस्तों मैं आशा कर रहा हूँ आपको Past Perfect Tense का जो अफर्मेटिव सेंटेंस था ये आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। तो आइए बढ़ते हैं नेगेटिव सेंटेंस की तरफ। दोस्तों यदि Past Perfect का जो Active voice का सेंटेंस है दोस्तों, यदि वो नेगेटिव में है तो दोस्तों हमें अफर्मेटिव के ही जैसे करना है, बशर्ते इसमें हमें हेल्पिंग वर्ब Passive voice में बदलते समय हेल्पिंग वर्ब हैड बीन के बीच में दोस्तों नॉट लगा देना है, ठीक है। बाकी सारी प्रक्रिया आपको अफर्मेटिव के जैसे ही करनी है। तो आइए दोस्तों इसका स्ट्रक्चर लिखते हैं, फिर एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या करना है कि जो सहायक क्रिया हैड बीन हम पैसिव में लगा रहे हैं उसके बीच में नॉट लगा देना है ना। तो आइए इसका फॉर्मेशन लिख लेते हैं। तो एक्टिव का दोस्तों फॉर्मेशन क्या होगा, पहले आपका सब्जेक्ट आएगा जैसे कि आपका अफर्मेटिव में आता था, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड नेगेटिव होने के नाते नॉट आ जाएगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट। ये आपका कह सकते हैं कि एक्टिव का फॉर्मेशन, सब्जेक्ट हैड, उसके बाद दोस्तों नेगेटिव होने के नाते not, verb का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो आइए इसका पैसिव का भी लिख लेते हैं। तो दोस्तों पैसिव में सबसे पहले आप क्या करते थे, ऑब्जेक्ट को लिखते थे पहले, है ना। तो ऑब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड बीन आता है, इसी के बीच में हमें क्या करना है, नॉट लगा देना है, है ना, हैड not been ऐसा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद भी थर्ड लिख देंगे और उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, प्रीपोजिशन बाई और आखिर में एक्टिव का सब्जेक्ट। देख रहे हैं इसमें कुछ परिवर्तन नहीं हुआ है, एक्टिव के ही जैसे अफर्मेटिव के जैसा ही है पैसिव का, लेकिन इसके बीच में देख रहे हैं नॉट आ रहा है, हैड बीन के बीच में आपका नॉट आ रहा है। तो आइए दोस्तों अब कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से इसे सीख लेते हैं। तो पहला एग्जाम्पल दोस्तों आप लोगों के लिए एक्टिव का एग्जाम्पल है, है ना। पहला है the boys had not eaten, the boys had not eaten the mangoes, ठीक है। The boys had not eaten the mangoes. तो आइए दोस्तों इसका चेंज कर लेते हैं। तो सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, जो हमारा एक्टिव का ऑब्जेक्ट दिया है उसको सर्वप्रथम पहले लिखेंगे, ठीक है। इटन मेन वर्ब है, नेगेटिव होने के बाद ये हेल्पिंग वर्ब, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। तो आइए चेंज कर लेते हैं पैसिव में इसे। तो दोस्तों इसे पैसिव हो जाएगा the mangoes had not, है ना, नॉट लगा नेगेटिव, नेगेटिव नाते बीन हो जाएगा। और देख रहे हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म कुछ दोस्तों करना ही नहीं हमें, इटन का इटन ही हो जाएगा, है ना। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई लगाएँगे और दोस्तों फिर एक्टिव का जो सब्जेक्ट दिया है the boys, उसको हम पैसिव के स्थान पर लिख देंगे। तो क्या हो जाएगा, the boys जो कि नाउन है, इसमें परिवर्तन होने वाला तो है नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पैसिव हो जाएगा the mangoes had not been eaten by the boys. ठीक है दोस्तों, आइए एक एग्जांपल और देख लेते हैं ताकि आपका किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन न रहे। तो नेक्स्ट एग्जांपल है दोस्तों आप लोगों के लिए, Payal had not washed the clothes before lunch time, है ना। Payal had not washed the clothes before lunch time. ठीक है दोस्तों, इसमें देख रहे हैं आपका दोहरा कह सकते हैं कि कार्य हो रहा है, बिफोर आया है, है ना। तो इसमें दोस्तों में परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, है ना। पैसिव जब चेंज करेंगे दोस्तों तो सबसे पहले क्या करेंगे, बिफोर के आगे का छोड़ देना है इसको, है ना। हमें इससे पहले का देखना है, चूँकि देख रहे हैं ये subject Payal, had helping verb है, not negative होने के नाते वाश्ड मेन वर्ब, ऑब्जेक्ट क्या है दोस्तों, द क्लॉथ्स. इसको क्या करेंगे हम सबसे पहले लिख देंगे the clothes had not been. देख रहे हैं इसी की फॉर्मेशन पर सब रखा जा रहा है ना। उसके बाद मेन वर्ब क्या है दोस्तों, वाश्ड बाई। उसके बाद देख रहे हैं पायल सब्जेक्ट है एक्टिव का, तो इसको हम जो कहते हैं लिख देंगे क्योंकि नाउन का तो चेंज नहीं होगा, पायल। उसके बाद बिफोर लंच टाइम। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आपका पैसिव चेंज हो जाएगा। The clothes had not been washed by Payal before lunch time. तो दोस्तों मैं आशा करूँ आपको समझ में आया होगा। तो आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप के सेंटेंस की तरफ। दोस्तों अब हम नेक्स्ट टाइप के सेंटेंस अर्थात इंट्रोगेटिव सेंटेंस का एक्टिव से पैसिव बनाना सीखेंगे। दोस्तों इसमें हम पहले कह सकते हैं कि जो फर्स्ट टाइप का इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है दोस्तों उसे हम यस या नो टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें जो प्रश्न या सवाल किए जाते हैं उसका दोस्तों हम जवाब हाँ या ना में दे पाते हैं, इसी वजह से इसको यस या नो टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। और इसे दोस्तों सिंगल वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी कहते हैं। दोस्तों इसमें यस नो टाइप जो सेंटेंस होता है उसकी खासियत ये होती है दोस्तों, ये आपका कह सकते हैं किसी भी मतलब जिस टेंस का ये सेंटेंस हो उसमें दोस्तों उसकी हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होती है। और जब, जब दोस्तों इसका हम हिंदी में अर्थ निकालते हैं तो ये क्या से होता है, है ना। तो दोस्तों यदि आपका कह सकते हैं यस नो टाइप का स्टार्टिंग हेड से हुआ हो तो दोस्तों जब हम पैसिव वॉइस में इसका परिवर्तन करते हैं तो दोस्तों सर्वप्रथम हम हेड ही लिखेंगे, उसके बाद दोस्तों ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद दोस्तों बीन, और बीन के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लिख के प्रीपोजिशन बाय लिखते हैं। और उसके बाद दोस्तों फिर क्या करेंगे, एक्टिव के सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के स्थान पे और लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। ठीक है, तो आइए इसके फॉर्मेशन को लिखते हैं, उसके बाद तब एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो दोस्तों इसका फॉर्मेशन हो जाएगा एक्टिव का, एक्टिव का फॉर्मेशन होगा दोस्तों, पहले आपका हेल्पिंग वर्ब हैड, उसके बाद आपका सब्जेक्ट एक्टिव का, है ना, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ठीक है, पैसिव में जब इसे चेंज करेंगे तो आपका हेल्पिंग वर्ब से ही स्टार्ट होगा, अर्थात हैड से ही स्टार्ट होगा। उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा एक्टिव का, जस्ट बाद उसे हमें क्या लिखना है, बीन, है ना, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि सोचना नहीं है, और उसके बाद बाई के बाद हमें सब्जेक्ट और लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क, क्योंकि दोस्तों ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो क्वेश्चन मार्क आना स्वाभाविक है। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है दोस्तों आप लोगों के लिए, had Vikas built the house. तो दोस्तों देख रहे हैं आप ना कि स्टार्टिंग किससे हुआ, हैड से हुआ है, हेल्पिंग वर्ब से हुआ है Past Perfect Tense के। उसके बाद दोस्तों विकास सब्जेक्ट है, बिल्ट मेन वर्ब है, द हाउस क्या है उसका ऑब्जेक्ट है। तो दोस्तों क्या होगा, had Vikas built the house, इसका हिंदी अर्थ क्या होगा दोस्तों, क्या विकास घर बना चुका है, बना चुका था, दोस्तों पास्ट का है। तो had Vikas built the house, क्या विकास घर बना चुका था या फिर क्या विकास कह सकते हैं घर बना लिया था। देख रहे हैं लिया था आ रहा है ना, दोनों तरह से आप इसे कह सकते हैं। तो दोस्तों जब हम इसका पैसिव चेंज करेंगे तो हमें कुछ करना है, हमें हेल्पिंग वर्ब हैड से ही इसको स्टार्ट करना है ना। उसके बाद दोस्तों ऑब्जेक्ट को लिखना है, क्या है ऑब्जेक्ट, द हाउस है, है ना, द हाउस. उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, बीन, देख रहे हैं हैड ऑब्जेक्ट हमने लिखा, फिर बीन। उसके बाद दोस्तों वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या है, बिल्ट दिया है। तो बिल्ट मतलब दोस्तों बनाना या निर्माण करना होता है, तो बिल्ट हो जाएगा, प्रीपोजिशन बाई लगाएंगे, उसके बाद एक्टिव के सब्जेक्ट लिख देंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं एक्टिव का सब्जेक्ट क्या है, विकास है, नाउन है, और नाउन दोस्तों थर्ड पर्सन में आता है, चेंज भी नहीं होता है इसका एक्टिव और सॉरी दोस्तों इसका मतलब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है ना, तो वो यथावत रहता है। ठीक है, तो आपका हो जाएगा had the house been built by Vikas. ठीक है दोस्तों, ये आपका पैसिव में होगा। तो आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं जो कि है हैड वी कॉल्ड, सॉरी दोस्तों यहाँ पर दो बार हो गया है कॉल्ड, इसको यहाँ पर रिमूव करेंगे। Had we called her friends. तो दोस्तों देख रहे हैं हैड से स्टार्ट हुआ तो इसका स्टार्टिंग क्या से करेंगे, जैसे had we called her friends, क्या हम उसके दोस्त को या फिर उसके मित्रों को बुला चुके थे या बुला लिया था, ऐसा भी कर सकते हैं ना। तो आइए इसका चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करेंगे, सबसे पहले हैड लिखेंगे, है ना, उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट लिखना है, क्या दिया है, हर फ्रेंड्स, हर फ्रेंड्स। दोस्तों हर दिया है ना, जो कि ये ऑब्जेक्ट है सी का, हर का, तो ये नहीं कि इसको आप सी लिख देंगे, ऐसा नहीं, क्योंकि ये हर पॉजिटिव केस में आया है और पॉजिटिव के बाद दोस्तों हमेशा नाउन आता है, चूँकि वो दोनों साथ में चलता है ना, तो इस वजह से आपको हर का है हर लिखना है, ना कि सी फ्रेंड लिख देना है ना। इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है आपको। तो हैड हर, हर फ्रेंड्स बीन, है ना, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, मेन वर्ब लिखना है। काम किया उसका यहाँ पे कॉल्ड करना है ना, तो कॉल्ड बाई, उसके बाद एक्टिव का जो सब्जेक्ट दिया है वी, चूँकि एक प्रोनाउन है, प्लूरल है, तो दोस्तों इसका वी का ऑब्जेक्ट क्या होता है, अस हो जाएगा। लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क। आइए दोस्तों देखते हैं कि मतलब इंट्रोगेटिव जो आपका yes no type interrogative sentence है, यदि दोस्तों वो नेगेटिव हो तो हम उसका पैसिव में किस प्रकार परिवर्तन करेंगे। तो दोस्तों इसमें कुछ करना नहीं है, हमें सिर्फ क्या करना है, जब पैसिव में इसको चेंज करना है दोस्तों, कह सकते हैं जो ये सब्जेक्ट दिया है बीन है ना, सब्जेक्ट और बीन के बीच में हमें नॉट लगा देना है और कुछ करना नहीं है ना। तो आइए इसका चेंज कर लेते हैं। Had he not been helped you before I came. तो दोस्तों देख रहे हैं आपका दोहरा सेंटेंस दिया है, अर्थात सेंटेंस एक लेकिन कार्य दो हो रहे हैं ना, अलग अलग समय पे, ठीक है। तो आइए इसका हम भी परिवर्तन कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब हैड से स्टार्ट करेंगे, है ना, क्योंकि इसमें हैड के अलावा तो कोई और चल नहीं रहा है जिसके बारे में हमें सिंगुलर प्लूरल के बारे में सोचना हो, तो आपका हैड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका ऑब्जेक्ट क्या दिया है, यू दिया है, तो इसको हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट के स्थान पे लिख देंगे, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, यू, क्योंकि दोस्तों यू का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होता है तो यू हो जाएगा, और दोस्तों नेगेटिव होने के नाते नॉट, और उसके बाद हमें बीन लगा देना है, ठीक है। और बीन के बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि क्या दिया है, हेल्प, उसके बाद बाई लगाएंगे, और जो एक्टिव का आपका सब्जेक्ट ही दिया है जो कि एक प्रोनाउन है, है ना, ये थर्ड पर्सन में आता है, तो दोस्तों इसका हमें ऑब्जेक्ट लिख देना था, इसको ऑब्जेक्ट में बदल देना है। तो ही का ऑब्जेक्ट हिम, फिर उसके बाद जो का त्यों सब सारा लिख देना है बिफोर I केम, ठीक है दोस्तों। तो had you not been helped by him before I came. तो दोस्तों मैं आशा कर रहा हूँ ये आपको yes no type interrogative sentence समझ में आया होगा अच्छी तरह से। तो आइए दोस्तों अब नेक्स्ट टाइप के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को भी देख लेते हैं। दोस्तों दूसरे टाइप का हमारा interrogative sentence W H word type interrogative sentence होता है। दोस्तों देख रहे हैं इसके स्टार्टिंग में डब्ल्यू एच इसे हम क्यों कहते हैं, क्योंकि दोस्तों डब्ल्यू एच कह सकते हैं एक, एक ऐसे वर्डों का एक फैमिली होता है जिसका स्टार्टिंग दोस्तों आमतौर पर डब्ल्यू एच से होता है, जिसे दोस्तों what, when, why, where, है ना, ये दोस्तों क्या है, कर सकते हैं इसका स्टार्टिंग डब्ल्यू एच से हो रहा है। ये दोस्तों प्रश्न पूछने का काम करते हैं। तो दोस्तों जब हम कह सकते हैं कि ऐसा एक्टिव वॉइस का कह सकते हैं Active voice का सेंटेंस जो दोस्तों क्या हो कि वो डब्ल्यू एच से स्टार्ट हो, तो दोस्तों हम जब Passive voice में चेंज करते हैं तो दोस्तों इसे हम क्या कुछ करना नहीं है, जो आया है वर्ड दोस्तों डब्ल्यू एच फैमिली का उसको हम ज्यों का त्यों लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों सारा सेंटेंस हमें कर सकते हैं इसके इंटरोगेटिव के फर्स्ट टाइप जो कि आपको क्या होता है yes no type interrogative sentence की तरह करना है, ठीक है दोस्तों। तो आइए इसका फॉर्मेशन लिखते हैं, फिर एग्जाम्पल के माध्यम से भी इसे समझ लेते हैं। तो दोस्तों इसका एक्टिव का फॉर्मेशन हो जाएगा डब्ल्यू एच वर्ड का सर्वप्रथम क्या करेंगे, डब्ल्यू एच वर्ड आएगा, है ना, डब्ल्यू एच वर्ड। उसके बाद दोस्तों उसमें क्या करते थे, यस नो टाइप में हैड आता था। उसके बाद दोस्तों सब्जेक्ट के बाद आपका मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। देख रहे हैं सारा वैसे दिया, बशर्ते यहाँ पे आपका नया जुड़ रहा है डब्ल्यू एच वर्ड। तो जो दोस्तों आ रहा है उसको जो कहते हैं पहले लिख देंगे, अर्थात इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं आपको, है ना। तो ठीक है, तो आइए इसका पैसिव भी फॉर्मेशन लिख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड ही लिखेंगे, है ना, डब्ल्यू एच वर्ड। उसके बाद दोस्तों हेल्पिंग वर्ब हैड आ जाएगी, उसके बाद हम ऑब्जेक्ट लिख देंगे, ठीक है, जो कि हम पहले से ही करते आ रहे हैं ना, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका बीन, है ना, वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसमें भी इसमें भी एक्टिव में भी है होता है, पैसिव में भी, तो आपने उसको कर, करना कुछ नहीं है। फिर बाई के बाद दोस्तों लास्ट में एक्टिव का सब्जेक्ट लिखेंगे और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो आइए दोस्तों एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है दोस्तों आप लोगों के लिए, why had you beaten the old servant, ठीक है दोस्तों, why had you beaten the old servant, ठीक है। देख रहे हैं स्टार्टिंग किससे हुआ, डब्ल्यू एच से, है ना, डब्ल्यू एच जो कि वाई दिया, वाई मीन्स क्यों होता है, तो why had you beaten the old servant मतलब आपने या फिर तुमने बूढ़े या वृद्ध नौकर को क्यों पीटा था या क्यों पीट चुके थे, है ना, ऐसा आएगा। तो दोस्तों इसे हमें कुछ करना नहीं है, हमें जो कहते हो जो डब्ल्यू एच वर्ड आ रहा है उसको पहले लिख देंगे, है ना। उसके बाद हमें हेल्पिंग वर्ब हैड को लिखना है, क्योंकि हम इसके बाद हमें सेंटेंस यस नो टाइप की तरह करना है। तो उसमें क्या करते थे, सबसे पहले हैड लिखते थे, उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट को लिखना है। क्या दिया है, the old servant, the old servant, ठीक है दोस्तों, सर्वेंट मतलब नौकर होता है, ठीक है, द ओल्ड सर्वेंट। उसके बाद हमें बीन लिख देना है और मेन वर्ब क्या है दोस्तों, बीटेन है। तो बीटेन मतलब दोस्तों पीटना होता है ना, बीट से बना है, तो बीटेन। उसके बाद बाई, उसके बाद दोस्तों आपका क्या करना है, एक्टिव का जो सब्जेक्ट है उसे पैसिव में ऑब्जेक्ट के स्थान पर रख देंगे और उसे ऑब्जेक्टिव के में बदल देंगे। तो यू आपका दिया है जो कि प्रोनाउन है सेकंड पर्सन का, इसका ऑब्जेक्ट और दोस्तों सब्जेक्ट सेम होता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो why had the old servant been beaten by you, तो ये दोस्तों आपका पैसिव होगा। तो आइए नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है when had Vikram sold the books. When मतलब दोस्तों कब, है ना, देख रहे स्टार्टिंग डब्ल्यू एच से हुआ है, तो when had Vikram sold, sold मतलब बेचना होता है ना, तो when had Vikram sold the books यानी विक्रम ने किताबों को कब बेच चुका था या विक्रम ने कब किताबों को बेच दी, दिया था, है ना, ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है, या दी थी, ऐसे बेच दी थी, है ना, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। तो आइए इसका भी चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों हमें कुछ करना नहीं है, सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड जिससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसको हम सबसे पहले लिखेंगे, है ना। उसके बाद हमें क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब हैड, फिर उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट क्या दिया हुआ है, द बुक्स। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे हो कि आखिर में दिया है तो वही ऑब्जेक्ट हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों। कभी ऐसा भी सेंटेंस मिल जाता है कि उसमें दोहरा ऑब्जेक्ट होता है या फिर कह सकते हैं उसमें अदर वर्ड भी दिया रहता है। तो दोस्तों हम सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को कैसे पता करते हैं ना किसी भी सेंटेंस का, तो इसका दोस्तों हम लोगों ने मतलब पहले ही अध्ययन कर चुके हैं। तो जिन साथियों ने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है वो आप लोग जाके अच्छी तरह से देख लीजिए, ठीक है, ताकि हमें किसी प्रकार कोई कन्फ्यूज़न न रहे, ठीक है। तो when had the books, उसके बाद दोस्तों सब्जेक्ट जब हमने लिखा, मतलब इसको बनाया सब्जेक्ट, तो आपका बीन हो गया। उसके बाद आपका नेक्स्ट मेन वर्ब क्या है, सोल्ड दिया है, तो सेल से सोल्ड बना है, ये थर्ड फॉर्म में ऑलरेडी है दोस्तों, तो सोल्ड। उसके बाद बाई हो जाएगा आपका, और एक्टिव का देख रहे हैं सब्जेक्ट विक्रम दिया है जो कि नाउन है, इस वजह से आपका इसमें कोई परिवर्तन होने वाला नहीं है, ठीक है। तो पैसिव हो जाएगा दोस्तों, when had the books been sold by Vikram. तो दोस्तों आइए अब एक ऐसा एग्जांपल देखते हैं जिसमें कह सकते हैं वो डब्ल्यू एच से हो और साथ ही साथ दोस्तों उसमें नेगेटिव हो। तो दोस्तों इसमें हमें कुछ करना नहीं है, हमें सिर्फ क्या करना है, कह सकते हैं सब्जेक्ट और बीन के बीच में नॉट लगा देना है, ठीक है। आइए इसका भी तुरंत पैसिव बना लेते हैं। तो दोस्तों इसका हो जाएगा आपका, देख रहे हैं how had you not completed your work. How मतलब कैसे, देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे डब्ल्यू एच से नहीं शुरू हुआ है, लेकिन दोस्तों ये क्वेश्चन ये भी करने का काम कर रहा है, तो ये भी कह सकते हैं प्रश्न पूछने के वर्ड का एक फैमिली है ना। How means कैसे होता है, तो how had you not completed your work, देख रहे हैं नॉट आया है तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव होने के साथ साथ नेगेटिव है, है ना। तो ठीक है, तो आइए इसको हम पहले स्टार्टिंग में लिख देंगे क्योंकि इसी से तो प्रश्न पूछा जा रहा है। उसके बाद हैड भी आया तो ये दोहरा हो गया ना, इससे भी पूछा जा रहा है, ये दो आ गया ना। इस वजह से हम क्या करेंगे, हाउ उसके बाद हैड, है ना, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या दिया हुआ है, योर वर्क। ऑब्जेक्ट क्या है दोस्तों, योर वर्क, ये आपने सब्जेक्ट बना दिया। देख रहे हैं योर जो कि एक प्रोनाउन है लेकिन ये पजेसिव केस में है, और ये वर्क क्या है, नाउन है। ये दोनों दोस्तों ये है कि जब पजेसिव कोई आता है तो अपने साथ कोई ना कोई नाउन लेके आया आता है, इस वजह से हमने इसको साथ में लिखा है ना, कंफ्यूज आपको बिल्कुल भी नहीं होना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये सेंटेंस आपका क्या था, नेगेटिव था, इस वजह से आपका नॉट बीन, और उसके बाद आपको क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो मेन वर्ब क्या कंप्लीटेड दिया है, थर्ड फॉर्म में ऑलरेडी है दोस्तों। तो आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि पास्ट Perfect Tense में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ होता है और पैसिव में भी वही हम थर्ड का यूज़ करते हैं, इस वजह से हमें ज़्यादा इसमें कह सकते हैं सोचने की आवश्यकता नहीं है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपका कंप्लीटेड हो गया। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, प्रीपोजिशन बाय लिखेंगे और उसके बाद एक्टिव का जो आपका सब्जेक्ट you दिया है, प्रोनाउन है, इसे हम पैसिव में बदल देंगे तो क्या हो जाएगा, यू, क्योंकि यू का ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट सेम होता है, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा how had your work not been completed by you. तो दोस्तों इस प्रकार से हमने आज Past Perfect Tense के जो Active voice के सेंटेंस होते हैं उसे Passive voice में किस प्रकार चेंज करते हैं या फिर उस, उस, उसमें किस प्रकार का बदलाव करते हैं, उसको दोस्तों हम लोगों ने अच्छी तरह से सीखने का प्रयास किया। तो दोस्तों मैं आशा कर रहा हूँ आपको ये अच्छी तरह से समझ में भी आया होगा। तो दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि दोस्तों जैसे ही मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।